Hello students, welcome to ixamBee. This is Sonal Saklani. So National Seed Corporation Limited की कुछ दिन पहले ही वैकेंसीज आई थी for trainee and management trainee. अब इसका एग्ज़ाम शेड्यूल था ऑन 10th of October, लेकिन ये क्या है, पोस्टपोन्ड हो चुका है और instead of exam being scheduled on 10th October, इसका जो फॉर्म फिलिंग की डेट है वो 10th अक्टूबर तक एक्सटेंड हो चुकी है। तो बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं, अगर उन्होंने अभी तक फॉर्म फिल नहीं करा था और वो कहीं भी अगर डाउटफुल हैं अपने दिमाग में कि फॉर्म फिल करें या ना करें, तो आप डेफिनेटली ये फॉर्म फिल कीजिए। क्यों? क्योंकि ये एक क्या है, मिनी रत्ना कंपनी है, बी मिनी रत्ना कैटेगरी फर्स्ट की कंपनी है, that is wholly government से ये ओन्ड है, ठीक है। That means ये एक PSU है, तो एक गवर्नमेंट जॉब आप समझ सकते हैं इसे। और इसमें साथ में क्या है, देखो पहले एक साल के लिए आपका ट्रेनिंग पीरियड होगा। ट्रेनिंग इसलिए इसमें नाम रखा गया क्योंकि एक साल का ट्रेनिंग का पीरियड होगा, उसके बाद you will be considered for the absorption in the same company, ठीक है। तो पहले जो मैनेजमेंट ट्रेनिंग के टाइम पे अगर आप एज अ मैनेजमेंट ट्रेनिंग वहाँ पर जाते हैं, जो कि इसमें कौन एलिजिबल है, जिन्होंने भी MBA कर रखा है, BSc agriculture के साथ MBA अगर आपने करा है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। इसमें आपको ट्रेनिंग पीरियड के टाइम पे, एक साल का जो ट्रेनिंग पीरियड होगा उस टाइम पे 55,680 रुपीज़ पर मंथ मिल रहा है। It's a good amount. इसके साथ ही क्या होगा, आपको HRA भी मिलेगा। HRA इसमें एडिशनल है, ठीक है, ये आपको मिलेगा, इसके साथ HRA भी मिलेगा। साथ ही अगर जो ट्रेनी है, एज अ ट्रेनी जितने भी ग्रेजुएट्स हैं BSc agriculture जिन्होंने कर रखा है, वो ग्रेजुएट्स अगर इसमें जाते हैं तो उनको 23,664 रुपीज़ पर मंथ आपको मिल रहे हैं। इसके साथ ही HRA भी मिल रहा है। तो एक गवर्नमेंट जॉब है जिसमें ये सारी फैसिलिटीज़ आपको मिल रही हैं, जॉब मिल रही है, सॉरी जो सैलरी स्टाइपेंड मिल रहा है फॉर 1 ईयर, और उसके साथ ही क्या होगा, बाद में एब्जॉर्प्शन हो सकता है, you will be considered. तो जितने भी मैनेजमेंट ट्रेनीज हैं they will be considered for absorption as assistant manager, ठीक है, इन their respective discipline उनको लिया जाएगा। जैसे अभी जो आ रखी है मैनेजमेंट ट्रेनिंग मार्केटिंग की आ रखी है, तो मार्केटिंग में ही आपको as a assistant manager absorb कर लिया जाएगा। उसके साथ जब आप एब्जॉर्प्शन आपका हो जाएगा तो आपका पे स्केल आप यहाँ पर देख सकते हो 40,000 टू 1,40,000 का पे स्केल है। That means on joining आपको अराउंड 55 टू आप बोल सकते हो अराउंड 60K आपकी सैलरी होगी ऑन ज्वाइनिंग, ठीक है, इसके आसपास हो सकती है, because that depends कि आप कौन सी सिटी में हैं, उसके आगे आपको क्या क्या और अमोलमेंट्स वगैरह जो मिलते हैं उसके हिसाब से आपकी सैलरी इतनी अराउंड हो सकती है, which is good handsome salary है ये है। नेक्स्ट जो है हमारे ट्रेनीज़ हैं, जो भी बीएससी agriculture जिन्होंने कर रखा है, ग्रेजुएशन जिन्होंने कर रखा है, they will also be considered for absorption एक साल कंप्लीट होने के बाद एज अ जूनियर एग्जीक्यूटिव। वो भी जो भी उनके रिस्पेक्टिव है, अभी जैसे क्वालिटी कंट्रोल का आ रखा है, agriculture वालों का आ रखा है, मार्केटिंग वालों का आ रखा है, तो जो भी आपके रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन है उसमें एब्जॉर्प्शन हो जाएगा। साथ ही आपका जो पे स्केल होगा that will be around 17,000 to 60,000 pay scale है। इसका मतलब है कि कितनी सैलरी आपके अराउंड बन जाएगी, 30,000 के अराउंड आप बोल सकते हो सैलरी पर मंथ आपकी बन सकती है एक गवर्नमेंट जॉब में। तो I don't think so कि आपके पास कोई भी ऐसा रीज़न है इसको मिस करने का। अभी आप देखो IBPS AFO के लिए आप प्रिपरेशन कर ही रहे हो, CWC के लिए कर रहे हो, तो NSC भी आप साथ साथ में इसकी प्रिपरेशन कर सकते हो। जो भी एग्ज़ाम अगर आप टारगेट कर रहे हो तो किसी ना एक में तो निकल ही जाएगा, नहीं तो क्या पता आप अच्छे से अगर प्रिपरेशन करोगे तो तीनों में भी आपका निकल सकता है। वो बात की बात है कि आपको किस में जाना है, आप अपने अकॉर्डिंग आप देखोगे, जज करोगे कि कौन सी आपकी लिए जॉब सूटेबल है, ठीक है। अगर आप इसी के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो अच्छे से, अगर आपको सिंसियरली पढ़ना है, क्योंकि देखो 10 अक्टूबर तक तो अभी फॉर्म फिलिंग की डेट है, उसके साथ अभी एग्ज़ामिनेशन की डेट अभी आई नहीं है, क्लियर नहीं है, तो आपके पास मतलब अभी टाइम है प्रिपरेशन का, ठीक है। तो प्रिपरेशन में आपको किसी भी तरह की गाइड चाहिए, आपको चाहिए प्रॉपर नोट्स, चैप्टर टेस्ट, ये सब अगर आपको चाहिए तो आप ixamBee की साइट पे जाके इस कोर्स में एनरोल कर सकते हैं। और कोर्स में एनरोल करने से पहले I would suggest कि आप पहले इसका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर चेक कर लें। तो ixamBee की साइट पे ही जाकर आपको फ्री में अवेलेबल हैं इसके प्रीवियस ईयर के question papers, and not just for trainee, also for management trainee के लिए भी यहाँ पर क्वेश्चन पेपर अवेलेबल है जो प्रीवियस ईयर का था। इसके साथ ही मॉक टेस्ट भी अवेलेबल है, तो आप अपने आप को एनालाइज कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारा था। So I don't think so आपके पास कोई रीज़न है not to go for this opportunity, ठीक है। तो अगर आपको और कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, या फिर आप हमारे साथ टेलीग्राम में जुड़ सकते हैं। Thank you for watching.